आप सभी किसान भाइयों, पशुपालक भाइयों को मेरा नमस्कार। दोस्तों कैसे आप सब? आशा करता हूं कि बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों मैं हूं Paravet Sarvesh Pandey, स्वागत है आपका हमारी YouTube channel Paravet Sarvesh Pandey पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि जब भी आपकी गाय या भैंस बच्चा देती है तो दोस्तों बच्चा देने के बाद पशु में कौन-कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए और पशु का दोस्तों देखभाल कैसे करना चाहिए, उसे कीड़े की दवा कब देनी चाहिए, मतलब आपकी गाय या भैंस बच्चा दे दी है उसके बाद दोस्तों कितने दिन बाद कीड़े की दवा देनी चाहिए, calcium कब पिलाना चाहिए, लीवर टॉनिक कब देना चाहिए और बछड़े या बछिया या पड़िया का देखभाल कैसे करना चाहिए। दोस्तों इन सभी विषयों पे इस वीडियो में चर्चा होगी, तो इसलिए वीडियो पे दोस्तों अंत तक बने रहें। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, ताकि आपको आगे भी ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहे। दोस्तों आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों जब भी आपका पशु बच्चा दे तो जहाँ पे मतलब जिस स्थान पे दोस्तों आपका पशु बच्चा दे वो स्थान बहुत ही शांत होना चाहिए। वहाँ का वातावरण दोस्तों बहुत ही शांत होना चाहिए। ऐसा ना हो कि जहाँ आपका पशु बच्चा दे वहाँ बहुत शोर शराबा हो या बहुत सारी भीड़ इकट्ठी हो। दोस्तों ये आपको बिल्कुल ध्यान देना है। दूसरी बात दोस्तों, जब भी आपकी गाय या भैंस बच्चा दे दे दोस्तों तो उस बच्चे को अच्छे से दोस्तों साफ़ करना है, उसके नाक को अच्छे से साफ़ करना है दोस्तों, उसके जीभ के पास अपने उंगली से डाल के अच्छे से साफ़ करना है ताकि वो अच्छे सांस ले सके। और दोस्तों उस बच्चे को उसके माँ के पास यानी गाय या भैंस के पास दोस्तों रख देना है ताकि वो अपने बच्चे को अच्छे से चाट सके और पूरा साफ़ सफाई कर सके। इससे दोस्तों क्या होता है कि जो भी बच्चे के शरीर पे दोस्तों इन्फेक्शन रहते हैं वो अच्छे साफ़ हो जाते हैं। और तीसरी चीज़ दोस्तों आपको ध्यान देना है कि बहुत से हमारे किसान भाई ये गलती बहुत ज़्यादा करते हैं कि जब भी आपकी गाय या भैंस बच्चा देती है तो दोस्तों हम लोग क्या करते हैं कि उसके जेर को गिरने का इंतज़ार करते हैं कि मतलब हमारी गाय या भैंस जेर गिराएगी उसके बाद ही उसका दूध निकालेंगे या बच्चे को पिलाएंगे, जबकि दोस्तों ये बहुत ही गलत बात है। जी हाँ दोस्तों, जब भी आपकी गाय या भैंस बच्चा दे तो दोस्तों बच्चे को साफ़ सफाई करने के बाद उसको माँ के थन के पास ले जाना है और एक घंटे के अंदर, मतलब दोस्तों बच्चा देने के बाद एक घंटे के अंदर जितने भी दूध वो बच्चा पी पाए उसे पिला देना है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपकी बछिया या पड़िया है तो दोस्तों माँ के थन के पास ले जाके जितना दूध वो एक घंटे के अंदर पी जा रहा है उसे पिलवा देना है। उससे दोस्तों होता क्या है कि उस टाइम एक घंटे के अंदर मतलब उस दूध में दोस्तों हीमोग्लोबिन और बहुत सारे मिनरल्स की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। अगर आपकी बछिया पड़िया वो पी लेती है एक घंटे के अंदर अच्छे से तो दोस्तों आगे चल के वो बहुत ही अच्छी बछिया या पड़िया तैयार होती है और वो जल्दी बीमार नहीं पड़ती है, उसकी इम्यूनिटी बहुत ही स्ट्रांग होती है दोस्तों। तो इस बात का आपको खास ख्याल रखना है। तीसरी बात है दोस्तों, हमारे बहुत से पशुपालक और किसान भाई ये करते हैं कि जब भी उनका पशु बच्चा देता है तो उसे दोस्तों कोई कचड़ा का टॉनिक तत्काल नहीं पिलाते हैं, उसके दो दिन चार दिन बाद पिलाते हैं। दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। जब भी आपकी गाय या भैंस बच्चा दे दोस्तों तो उसे एक अच्छी यूट्राइन टॉनिक लेके आना है, कम से कम एक लीटर दोस्तों। बहुत लोग क्या करते हैं कि आधा लीटर लेके आते हैं, जबकि ऐसा नहीं करना है। कम से कम दोस्तों एक लीटर यूट्राइन टॉनिक उस दिन से ही स्टार्ट कर देना है पिलवाना।
यूट्राइन टॉनिक से दोस्तों होता क्या है कि हम सभी को लगता है कि हमारा पशु बच्चा दिया है, उसका कचरा अच्छे से साफ़ होगा, खून साफ़ होगा अच्छे से। दोस्तों वो तो होता ही है, लेकिन साथ ही साथ दोस्तों यूट्राइन टॉनिक सबसे बड़ा जो काम करता है कि जब भी आपकी पशु दोबारा हीट में आएगी दोस्तों तो वो समय से हीट में लाता है और उसकी बच्चेदानी को दोस्तों पूर्ण रूप से स्वस्थ बनाता है। जी हाँ दोस्तों, इसलिए दोस्तों जब भी आपका पशु बच्चा दे दे तो उसी दिन जाना है और एक अच्छी यूट्राइन टॉनिक, मतलब कचड़े की टॉनिक, कचरा साफ़ करने वाली टॉनिक लेके आना है और अपने पशु को दोस्तों 100 से 150 एम एल सुबह और 100 से 150 एम एल शाम पिलवाना है। दोस्तों इसके बाद मैं आपको बताना चाहूँगा कि पशु के लिए दो खुराक अच्छी दर्द की, बुखार की, उसमें एंटीबायोटिक बढ़िया मिलवा के दोस्तों दो खुराक पशु को दवा लेके आना है। क्योंकि होता क्या है कि जब भी हमारा पशु दोस्तों बच्चा देता है तो उसके शरीर में, बच्चेदानी में दोस्तों बहुत जगह सूजन रह जाती है और पशु के शरीर में दोस्तों हरासमेंट रहता है, दर्द भी रहता है। तो यूट्राइन टॉनिक के साथ साथ पशु को दोस्तों कम से कम दो से तीन खुराक अच्छी दर्द निवारक दवाइयाँ देनी है, जिससे दोस्तों हमारा पशु मतलब बीमार ना पड़े और वो अपना खुराक बंद ना करे। और जो दोस्तों एक बात और आपको ध्यान रखना है कि बहुत से हमारे किसान और पशुपालक भाई ये करते हैं कि जब भी उनका पशु बच्चा देता है तो उसके दो दिन चार दिन बाद ही अपने पशु को कीड़े की दवा दे देते हैं, जबकि दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। आपको ये समझना होगा कि जब भी हमारा पशु बच्चा देता है तो कम से कम पंद्रह से बीस दिन तक बच्चेदानी उसकी पिछले आकार में आती है। अगर दोस्तों आपने उसके अंदर अपने पशु को कीड़े की दवा दे दिया तो दोस्तों वो पशु अपने दूध उत्पादन क्षमता के उच्च स्तर में नहीं आएगा, मतलब जितनी उसकी क्षमता होनी चाहिए दोस्तों उतना वो दूध नहीं देगा और उसका शारीरिक विकास दोस्तों उतने अच्छे से नहीं हो पाएगा। इस नाते दोस्तों जब भी आपका पशु बच्चा दे तो कम से कम पंद्रह से बीस दिन और हो सके तो एक महीने रुक के ही कीड़े की दवा दें। और एक काम आपको और करना है, जब भी अपने पशु को आप कीड़े की दवा दें दोस्तों, उसके अगले दिन लीवर टॉनिक चलवा के फिर calcium चलवाना है। ऐसा नहीं करना है कि आज आपका पशु बच्चा दिया कल से calcium पिलवाना आपने शुरू कर दिया, ऐसा दोस्तों बिल्कुल नहीं करना है। कीड़े की दवा दे के अगले दिन से लीवर टॉनिक चलवाना है। लीवर टॉनिक ख़त्म होने के बाद फिर उसे एक अच्छे calcium लेके आना है दोस्तों और calcium देना है। और जो सबसे आखिरी और ज़रूरी बात है दोस्तों कि बहुत से हमारे किसान भाई खूब अच्छा आहार अपने पशुओं को खिलवाते हैं, अच्छा पशु आहार खिलवाएंगे, चोकर खिलवाएंगे, घर की दरिया खिलवाते हैं, लेकिन बच्चा देने के बाद अपने पशु को calcium नहीं पिलवाते हैं। ये सबसे बड़ी गलती है। और उन लोग को लगता है कि मैं अपने पशु को calcium नहीं पिलवा रहा हूँ फिर भी हमारा पशु दूध बहुत बढ़िया से दे रहा है। दोस्तों आपको एक बात समझनी होगी कि जब भी हम अपने पशु का दूध निकालते हैं तो होता क्या है कि दूध तो पशु दे रहा है, लेकिन दोस्तों दूध के साथ साथ बहुत सारे प्रोटीन, बहुत सारे मिनरल्स, calcium, ये सब पशु के दूध के रास्ते निकल जाते हैं। दोस्तों आपको समझना होगा आखिर वो कहाँ से आ रहे हैं, पशु के शरीर से ही आ रहे हैं। धीरे धीरे उसके शरीर से दोस्तों वो पोषक तत्व कम हो रहे हैं। जो भी दोस्तों दूध के साथ साथ मिनरल्स या जो भी अच्छे पोषक तत्व निकल रहे हैं वो पशु के शरीर से ही आ रहा है। और दोस्तों उन पोषक तत्वों की पूर्ति करने के लिए calcium पिलवाया जाता है, ना कि दोस्तों दूध बढ़ाने के लिए। जब भी दोस्तों आपका पशु दूध दे, लैक्टेशन पीरियड में हो, तो आपको calcium पिलवाना ही पिलवाना है। उससे क्या होगा कि आपके पशु के शरीर में पोषक तत्वों की कमी नहीं होगी, जिससे मतलब बहुत सारी समस्याएं नहीं आएंगी। आपका पशु हमेशा स्वस्थ रहेगा, समय से हीट में आएगा और हर साल आपको एक बच्चा आपका पशु देगा। तो दोस्तों इन सभी बातों पे आपको विशेष ध्यान देना है, जो भी बातें मैंने इस वीडियो में आपको बताई है। और इस तरीके से अगर आप अपने पशु का ख्याल रखते हैं तो आपका पशु दोस्तों सदैव स्वस्थ रहेगा, दूध उत्पादन क्षमता उसकी बनी रहेगी और दोस्तों वो समय से हीट में आएगा और कंसीव भी कर जाएगा और आपके पशु को जल्दी कोई भी समस्या नहीं होगी। दोस्तों आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आई होगी और ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और फिर मिलते हैं दोस्तों अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।